केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता giriraj singh ने बिहार में चल रहे अवैध मदरसों और अवैध रूप से बनी मस्जिदों को लेकर बड़ा बयान दिया है। इससे पहले छुट्टियों को लेकर उन्होंने तरह-तरह के सवाल सरकार से किए थे। उन्होंने अब कहा है कि बिहार में अवैध रूप से बने मदरसों और मस्जिदों की बाढ़ सी आ गई है। ये बिहार के साथ-साथ देश के लिए भी खतरा बनते जा रहे हैं। समय रहते सरकार को इस बारे में सोचना होगा। इसी मुद्दे को लेकर India News के एग्जीक्यूटिव एडिटर राकेश कुमार सिंह ने केंद्रीय मंत्री giriraj singh ने बातचीत की है, सुनिए।
हमारे साथ केंद्रीय मंत्री giriraj singh जी हैं। giriraj singh जी, आपने धन और धर्म का सवाल खड़ा किया है, ये धन और धर्म का मतलब क्या है?
देखिए, ऐसे तो पूरे देश में ये समस्या है। बिहार में बड़ी समस्या है, बिहार में बड़ी समस्या है। इसी पर ध्यान मैंने मुख्यमंत्री जी का आकृष्ट करा किया है कि हमारी सीमा बांग्लादेश से और नेपाल से लगा हुआ बड़ी लंबी सीमा है। इन सीमाओं के, के साथ साथ राज्य के अंदर अवैध मस्जिदें और अवैध मदरसा ये खुले हैं। इसीलिए मैंने मुख्यमंत्री जी से कहा है कि तुष्टिकरण की नींद से आंखें खोलें और राज्य और देश के हित में इसकी जांच कराएं। उत्तर प्रदेश ने भी कराया। मैं आपको कोई ये नहीं कह रहा हूं कि नकल करें, लेकिन आप करें। आप सेकुलर स्टेट हैं, आप रिपब्लिक ऑफ इस्लामिक बिहार नहीं है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ बिहार नहीं है। तो अगर आप नहीं हैं तो आपको चाहिए कि इस पर जांच करना, क्योंकि जो अवैध मस्जिदें जहां आबादी नहीं है वहां भी मस्जिदें खुली है, आखिर क्यों? मदरसा, अवैध मदरसों में जो पढ़ाई होती है मजहबी कट्टरपंथी निकलते हैं और पीएफआई बिहार में सजग है और बिहार के लिए वो भारी खतरा है। जो वैध हैं उनमें विज्ञान, कंप्यूटर आप दें, मुझे कोई आपत्ति नहीं, क्योंकि कुरान के साथ साथ उन्हें विज्ञान की भी जरूरत है। आप दें, लेकिन अवैध जांच करके आप बता दें कितना है और उस पर कार्रवाई करें, नहीं तो 20 साल बाद बिहार का धन और धर्म हिंदुओं का खतरे में है।
गिरिराज जी, धन और धर्म का आशय क्या है, क्या मतलब?
भाई, धन हमारा जमीन है, संपत्ति है, और धर्म हमारा, हमारी बेटी है, हम हैं बेटी, हम धर्म उसी को मानते हैं। आज क्या हुआ पाकिस्तान में, क्या हुआ?
लोग गए और आज धन और धर्म दोनों वहां से खत्म हो गया, बांग्लादेश से खत्म हो रहा है। और आज जहां आबादी उनकी अधिक हो जाती है वहां हम खतरे में पड़ जाते हैं।
तो आने वाले समय में बिहार में एक खतरा आपको लगता है?
हिंदुओं के लिए खतरा है। वो मुझ पर आरोप लगाते रहे कि मैं हिंदू मुस्लिम कर, आंतरिक सुरक्षा का विषय है। मैंने पीएफआई सजग है जो एनआईए के उद्वेदन में निकला कि दो तक बिहार भारत को हम गजवाए हिंद इस्लामिक स्टेट बनाएंगे। आखिर उसके बाद भी पीएफआई पर प्रतिबंध के बाद भी खुला उनका काम चल रहा, लेकिन मुख्यमंत्री जी आंखें मूंद लिया है तुष्टिकरण से।
बिहार में चल रहा है।
हमारी सरकार बनेगी तो मैं तो वहां बांग्लादेशी रोहिंग्या जो अवैध हैं उसको निकालूंगा, क्योंकि हमारे लिए खतरा है।
गिरिराज जी बड़ी बात कर रहे हैं कि बिहार में एक उन्होंने मसला उठाया कि जिस तरह से जो मदरसों की संख्या लगातार बढ़ रही है, धन और धर्म दोनों वहां पर खतरे में आने वाला है। साथ ही साथ उनका कहना है कि एग्जिट पोल के जो नतीजे हैं और जब तीन तारीख को जब परिणाम आएंगे तो बीजेपी भारी बहुमत से अपनी जीत दर्ज करेगी। कैमरामैन सुधीर के साथ राकेश कुमार सिंह, India News, दिल्ली।